पुलिटिकल टर्मॉइल जो है आखिर क्या है क्लाइन की क्या सिटी है उसको क्लाइट आप कोई समरण हो कल मैंने तक्रिबान तीन बजे के आसपास पहली बार बात किया मुझे तो अभी भी दिखनी रहा कहीं कोई शिकायक नहीं एक बुनियाद जिसको साजा रूप से डेप प्रगतिशिल बहोजन वादी बुनियाद बेहदा वर्शक उसी बुनियाद के अधर पर काम भी हुआ आपने देखा होगा इतने बड़े पैमाने पर रोजगार पुरी देश के अनराजियों को मिला दे तब भी नहीं तो मुझे कहीं कुछ दिखनी रहा है लेकिन पिर भी संशय की चीजे कल हो रही थी तो इस संशय का निप्टान कोन करेंगा मानिय मुख मंत्री जी जो इस गटबंदन के भी मुखिया है इसलिए मैंने का कि हमें कुछ और नहीं दिख रहा है क्योंकि हमारी नजर में कहीं कोई खोटी नहीं है कि यह दिख कर रहे हैं कि निदीश कुमार से क्या आप क्या पूछ रहे हैं उसके लिए तो हम लोगी का पिए और किस तरीके चाहिए नहीं जाना चाहता तो नेता गटबंदन के कोन है अगर आप लोग ख़बर चला रहे हैं बे बुनियाद या बाबुनियाद उन ख़बर कि यह दो कि अगरिफिकेशन हमारी तरफ से तो कहीं नहीं आपने सुना होगा तो इसलिए मैंने कहा था कि संशय और संकट के जो यह बादल है जो बनाए जा रहे हैं दिखाए जा रहे हैं उसका ट्लैटिफिके उसका रिजूलूशन बल्कि कौन कर सकते हैं तो माने मुझ क हाई टी आप लोग मुझे लगता है कि हमारे बिहार में ऐसा हो जाएगा मैंने कभी नहीं सोचा था कि बिला मौसम भी वो चीजें देखने की कोशिश करने जैसे गर्मी की चीज़ों को शीत रितू में देखने की कोशिश करते हैं अलोग जी ते लेकिन कुर्सी से तेज़ हम लोग हम लोग तो अपने मानते हैं किस तरह की चीज़ों से किसी को कुछ नहीं हासिर होने बादे हैं अब देखिए बीजेपी का सवाल आप मुझे क्यों पूछते हैं और दरवाजा खुलने बंद होने की विधा उझे नहीं आती हमारी पार्टी को नहीं आती है हम तो जिस दरवाजें और चौकट से बंदेव हो हैं पूरी प्रतिबद्धता से बंदेव हो हैं मौसम और मिजाज देखतर कि अपनी राजनीत नहीं बदलते हैं हम लोग बैठक में फैसला होगा ना बैठक से पहले किसे आप